तो देखिए यह हमारा मेन चार्ट है जिसे आपको टक्स के लिए यूज करना है कटोरी वाले ब्लाउज में भी और फोर टक्स ब्लाउज में भी तो देखिए बिल्कुल साड़े नो पर हमारा टाट का निशान आएगा इस डाट के निशान को हमको कहां पर मिला देना है इस और उपर से लगबग आपके जो नाप आपका चार्ट में था उसी नाप से इसे लगाना है शोल्डर से डाट तक की दूरी कित्ती हो गई बीच की यहाँ पर साड़े नो इंच और आपको एक चीज बहुत ध्यान से क्लियर रखनी है कि जब आप डाट का निशान लगाते ह हैं मैं एक चीज आपको बता देती हूं 28, 30 और 32, 28, 30, 32 में अगर आप डाट का निशान लगा रहे हैं तो सवा इंच चोड़ी आपको डाट लगानी है यानि यह वाली बात कर रहे हैं साइज बढ़ता है तो शेप देने में थोड़ी सी हमें क्या आता है कि थोड़ा सा टक्स जादा लेना पड़ता है जिससे हमारा बस्ट का जो फिटिंग है वो बहुत ही अच्छा है हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स मेरज निपाल गुलगुल सीविंग क्लासेस में एक बार फिर आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपको कटोरी ब्लाउस और फोर्टक्स ब्लाउस में किस प्रकार से आपको टक्स लगाने चाहिए किस तरीके से आपको टक्स लगाते वग कौन-कौन सी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना चाहिए वो सब चीज़े आज में आपको बताने वाली हूँ तो यह है हमारी Class 6 जिसके संपुर्स लाइ कोर्स में आज हम आपको टक्स के बारे में डिटेल से बताएंगे और देखिए जो हमने पिछले वीडियो आपने हमारे देखी लिये होंगे जिसमें हमने आपको कटोरी वाले ब्लाउस की drafting, cutting, vortex ब्लाउस की drafting और cutting बताएंगे तो कई मैला हमें कमेंट आये हैं कि हम tux point पर और tux के बारे में वीडियो बनाएं ताकि उनको tux की जो भी छोटी-छोटी problems आती हैं वो सब उसमें clear हो जाएंगे आज जो हमारा main वीडियो है, वो किसलिए है? टक्स के लिए, तो चलिए हम देर ना करते हूँ वीडियो को शुरू करते हैं देखें, सबसे पहले मैं आपको ब्लाउस के बारे में एक बार डिटेल से समझा देती हूँ यह देखें, यह हमारा आगे का गला है ये हमारा shoulder वाला भागे, ये हमारा आगे का हिस्सा, ये belt वाला हिस्सा और ये side से लई, ये margin लई, उसके बाद आता है हमारा belt वाला हिस्सा, ये देखें, ये तो हुआ हमारा four tux blouse, उसमें हमें देखें, tux हमको किस प्रकार से लगाने पड़ते हैं, ये एक सामने की तरफ tux आता है, एक हमारा ये side की तरफ tux आता है, एक हमारा ये armhole की तरफ tux जाता है, और ये हमारा hook पट्टी की तरफ आता है, तो हम जो आपको tux के बारे में बताएंगे, वो आपको ये main जो first वाला tux होता है, उसके बारे में बताएंगे, और main आपका जो tux है, वो ये ही वाल text आपको इसी से लगाने होते हैं देखें आप सबसे पहले हम chart के बारे में समझ लेते हैं पहले आप chart note कर लेजिए ताकि जब मैं आपको बताऊं तो आपको किसी भी प्रकार से कोई doubts इसमें ना रहे हैं तो देखें सबसे पहले आपको chest वाला भाग लगाना है उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर blouse की लंबाई जो आपकी blouse की आपने लंबाई रखी है लंबाई के according हमें उसके text को set करना पड़ता है और यहाँ पर हमें लगानी है यहाँ पर dart की लंबाई देखें सबसे पहले हमें chest वाला कॉलम बनाना है उसके बाद जो हमारे blouse की लंबाई यह उसका कॉलम बनाना है उसके बाद हमें जो निशान लगाना है वो क्या है हमारे dart की दूरी का निशान तो अब देखिए यहाँ पर आपको आप पहले नाप लिख लिजिए जो हमारे नाप रहते है 28 से पूरे 42 साइज तक हम यह आप नाप लिख रहे है देखिए 28 से 42 तक के नापे 28 साइज में हम लंबाई 12 इंच की रखते है 12 से 12.5 तक की हमारी लंबाई जाती है 32 इंच में 13 इंच की 34 में भी लगबग 13 की 14 इंच 36 में और 38 में उसके बाद में 14 इंच लगबग 40 इंच में और 15 इंच लगबग यहां पे किसमें लेंगे 42 इंच में तो आप नाप भी देख सकते हैं कि लगबग नाप हमें ये रखने हैं अगर इससे बड़े छोटे आप नाप करते हैं तो फिर आप जो आपके टक से हैं उनको इसमें आपको सैट करना रहेगा देखें उसके बाद जो देखिए अब ये देखिए डाट की जो दूरी है वो आप एक बार क्लियर हो लीजिए जो शोल्डर होता है शोल्डर से डाट की दूरी मैं आपको बता रही हूँ पॉइंट की बात नहीं कर रहे हैं जो डाट पॉइंट होता है बस्ट पॉइंट होता है जिसे आप लोग बोलते हैं वो शोल्डर से नापा जाता है और कहां आपका खतम होता है आपका बस्ट पॉइंट पे जिसे हम क्या बोलते हैं डाट की दूरी का निशान बोलते हैं ठीक है अब देखें यहाँ पे जो आपका 28 size का blouse है जिसकी लगबग लंबाई कितनी है 12 इंच है तो आपको डाट की दूरी कितनी रखनी है यहाँ पे साड़े 8 इंच ठीक है जो आपके डाट की दूरी होगी वो कितनी है जाएगी शाड़े 8 इंच की हो जाएगी उसके बाद 38 size में आप जब लगाएंगे तो 9 इंच पर बद 32 size में लगबग 9 इंच पर आएगी उसके बाद में जब 34 size में 13 लंबाई है हमारी तो कितनी है इंच पर आएगी ये भी यहाँ पर शाड़े 9 इंच पर आएगी 36 size में और 38 size में जब आप लगा रहे हैं तो कितने इंच पर आएगी लगबग 10 इंच पर और देखिए यहाँ पर जब 42 size पर आप लगबग 10 इंच पर तो देखिए यह हमारा main chart है जिसे आपको टक्स के लिए और 30 इंच का आप ब्लाउस बना रहे हैं तो 9 इंच पर आएगी नीचे अगर आईए आप 36 इंच का ब्लाउस बना रहे है यानि चेस्ट 36 है और आपका जो आप चार्ट में लंबाई आपकी लगबग 14 इंच की है तो उसकी अगर आप डाट से दूरी लगाएंगे तो कितनी आईगे आपकी साड़े 9 इंच पर आप मैं आपको इसे जो आपका ब्लाउस का फर्मा है या ब्लाउस का आपका जो पैटन है उस पर रखकर आपको एक बार अच्छे से समझा देती हूं आप सबसे पहले चार्ट नोट कर लीजिए देखिए आप यहां पर नाप देख रह मौट सा एक मैने सभी आपको एक डक्स को समझाने के लिए याप एक नाप लगा यह तो आपने जब ऑकर दैयार कर लिया उसके बात में दिखिए आपको निशाल लगाना है यहाप पर 3.5 इंच पर निशाल लगाना है यह मैंने यहाप इब 3.5 और निशाल लगाया और शोल्डर से आपको डाट तक की दूरी ना पनी है, तो 36 साइज में जब आप देखेंगे, तो आपकी जो शोल्डर से, शोल्डर को आपको यहाँ पर रखना है, और यहाँ पर कितनी दूरी है, साड़े 9 इंच, आप देखें, मैं यहाँ पर निशान लगा रही हूं, साड़े 3 इंच की दूरी पर लगाना है, और उपर से लगबग आपके जो नाप आपका चार्ट में था, उसी नाप से इसे लगाना है, शोल्डर से डाट तक की दूरी कित्ती हो गई बीच की यहाँ पर 9 इंच, तेखें, अब जो चारो सल आपको लगाने है, वो किस प्रकर लगान लगाने है, देखें, यहाँ से आपको बिल्कुल पॉइंट पर आपको 1.5 वाला पॉइंट रखना है, और यहाँ पर आपको एक पॉइंट फिट कर देना, इसको साइड बह मिला दीजी, अब यह जो पॉइंट आया, इस पॉइंट पर आपको यह 1.5 इंच वाला निशान रखना है इस तरीके से और इसको यहाँ पर मिला देना है और इसे आर्मोल से मिला देना ये देखिए ये भी आपका सेकिंड ये सेकिंड पॉइंट ये थर्ड पॉइंट अब यहाँ पर आपको डेड़ इंच पर जो आपका इंची टेप का पॉइंट है उसे यहाँ पर रख आने हैं इसी भी तरीके से आपको कोई नाप, डापा जूपी B вообще नहीं करनी है। आपको डेर उंच और 1-1,5 आपको डेर इंच और 2-1 की दूरीाधि रखना है। बस सेट आपको इस तरीके से परना हbleला ही ₹ आपके shape में किसी भी प्रकार से कोई problem नहीं है ठीक है अब मैं आपको इसको कटोरी वाले blouse में भी एक बार बता देती हूँ ताकि आपका कोई भी doubt सो वो clear हो जाए देखे ये हमारा कटोरी वाला blouse है अब मैं आपको कटोरी वाले पे बताऊंगे कि आपको dart point किस तरीके से ल बाला भागे तो आपको वही same चीज अपनानी है शोल्डर से dart की दूरी नापनी है तीस साइज में आपके dart की दूरी यहां पर कितनी आएगी लगबग 9 इंच पर आएगी तो देखे 9 इंच पर हमें dart की दूरी लगाई और हमने इस निशान को बिलकुल इस प्रकार से सीध मिला दिया उसके बाद में देखे यहां पर आपको लगबग 7 इंच पर यह देखी 7 इंच और यहां पर भी मैंने 7 इंच की चोड़ाई का निशान लगाया है तो इन निशानों को हमें इस प्रकार से मिला देना है तो यह क्या होगा आपका यह tux point हो जाएगा और dart की दूर 28, 30, 32 में अगर आप dart का निशान लगा रहे हैं तो 7 इंच चोड़ी आपको dart लगानी है यानि यह वाली बात कर रहे हैं सवा इंच चोड़ी और जो लंबाई है वो लगबग किते इंच आएगे दूरी 2 इंच यानि कि जो dart की लंबाई आएगी वो किते इंच किया जाएग यह देखिए आप कहीं भी नोट कर लीजे ताकि आप बार बार इसे भूले नहीं क्योंकि अगर आप फॉर्मूले लगाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा कन्फियूजन हो जाएगा इसलिए आपको छोटी से चीजे याद रखनी है कि जब आप 28, 32, 32 का ब्लाउस सी ल जो चोड़ाई आपको रखनी है वो किते इंच की रखनी है और जो टक्स की लंबाई आपको रखनी है वो किते इंच की रखनी है धाई इंच की यानि कि टक्स की लंबाई ये वाली और चोड़ाई ये वाली उसके बाद आप अगर 40 और 42 साइस का ब्लाउस सील रहे हैं तो तो यहां पर जो टक्स की चोड़ाई है वो आपको किती रखनी है लगबग पौने 2 इंच की रखनी है क्योंकि क्या होता है साइज बढ़ता है तो शेप देने में थोड़ी सी हमें क्या आता है कि थोड़ा सा टक्स जादा लेना पड़ता है जिससे हमारा बस्ट का जो फिटि भी बता दिया है और टक्स लगाने का तरीका भी बता दिया है तो देखिए आपको मुझे आशा है कि आपको कोई वीडियो पसंद आएगा आप इसे फॉलो जरूर करेंगे फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो में हम आपको प्रिंस कट ब्लाउस की कटिंग बताएंगे और आप अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए बैल आइकन के बटन को ओन कर लिजिए ताकि वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहल कर लिजिए ताकि आने वाली नौटिफिकेशन आपको मिलती है